नमस्कार आप देख रहे हैं दूर दरशन किसान मंडी खबर में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ जोटसना टंडन बुल्टन में जानेंगे कौन सी फसल के बड़े भाव किसमे आई गिरावट और क्या है पैदावार का हाल आज हम खासतोर से बात करेंगे धान, मसूर, अरंडी, कारी खरीद पाच करोड़ टन के पार मसूर के भाव में रही उठा पटक, रवी मसूर की बुवाई बीते साल से आगे मजबूती के साथ हुए अरंडी के सौदेश साल सत्रा लाग टन रह सकती है पैदावार बुल्टन के पहले हिस्से में हम जानेंगे मसूर कहा लेकिन आई शुरुवात करते है धान के साथ सरकारी एजंसियों के ओर से धान की खरीड जारी है अधिकते क्रिश्य उपज मंडियों में धान के भावस्थ रहे जबकि कुछ मंडियों में धान के सौदों में मामुली बड़त के साथ कारुबार हुआ गुरुवार को उत्रप्रदेश की मंडियों में धान की आवक अधिक रही। और आंधर प्रदेश जैसे राज्यों और केंदर शासित प्रदेशों से जारी धान की खरीद में तेजी आई है। राज्यों से जारी धान की खरीद में सबसे आगे पंजाब राज्य रहा है। धान के हाजिर भाव की बात करें तो एगमाकनेट के अनुसार धान का कटोरा कही जाने वाले राज्ये चतिस गड़ की प्रताप पूर मंडी में छे जन्वरी को धान का भाव रहा। एक हजार आट सो अठासी रुपे। एक हजार आट सो अठासी रुपे। साथ जन्वरी को इसके सोदे बिना किसी घटत बढ़त के एक हजार आट सो अठासी रुपे पर हुए। जबकि राज्यी की ही लखीमपूर मंडी में इस दौरान सामानने धान के सौदों में 20 रुपे की मजबूती के साथ कारुबार हुआ। यहां साथ जन्वरी को धान का भाव रहा 1720 रुपे जो 6 जन्वरी को 1700 रुपे था। चावल के निल्यात पर नजटाले तो इस साल देश से बास्मती और गैर बास्मती चावल निल्यात में 25 प्रतिशत से अधिक की बढ़ोतरी दर्श की गई है। साल 2020 के आठ महीने यानी अप्रेल से नवंबर के दरान बास्मती चावल का कुल निल्यात 6,83,514 टन बढ़कर 30,47,496 टन का हुआ है। जो बीते साल 23,63,982 टन का था। वहीं बात गैर बास्मती चावल की करें तो वर्श 2020 में अप्रेल से नवंबर महीने के दरान देश से इसका निल्यात 38,67,808 टन बढ़कर 70,25,676 टन का हुआ है। जबकि बीते साल धान का निल्यात महज 31,57,269 टन का ही हो सका था। बता दे कि चालूर अभी सीजन में धान की बॉआई बीते साल से पीछे चल रही है। उपर आते हुए दिखाई दिये हैं। खरी न कहीं देखें तो इस पर आवक कम होने की वज़े से भावों को अच्छा सपोर्ट मिलता हुआ दिख रहा है। हमें लगता है कि धान के बजार में आने वाले दिनों में तेजी का ट्रेंड देखने को मिल सकता है। दान की किसानों को सला है जिनके पास धान रखा है फिलाल अभी होल्ड करके चलें चोटी अवदी में हमें लगता है कि उनको यहां से अच्छे दाम मिल सकते हैं। तो अनुची आपके पास एक बाद फिर से वापस लोटेंगे आप हमारे साथ बने रहें। आईए मंडी खबर में बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं मसूर की मसूर की बुवाई बीते साल से आगे चल रही है। अभी मसूर का रखबा बीते साल के मुकाबले 62,000 हेक्टर बढ़ा है। वहीं इस साल खरीफ दलहनी फसलों की पैदावार 93,000,000 तन से ज्यादा रहने का नुमान है जिसका असर मसूर के भाव पर पढ़ सकता है। मसूर के बाजार पर पेश है यह रिपोर्ट। मंडियों में इन दिनों मसूर के भाव में मिला जुला रुख है। रभी मसूर की बुआई 16,19,000 हेक्टेर में हो चुकी है। जबकि बीते साल की समान अवधी के दरान मसूर की बुआई 15,56,000 हेक्टेर रही थी। हाजर भाव पर नजडाले तो एगमाकनेट के अनुसार उत्तर प्रदेश की अलिगण मंडी में 6 जन्वरी को मसूर का भाव था 6,250 रुपे। 7 जन्वरी को इसके भाव में 50 रुपे की गिरावटाई और भाव हो गया 6,200 रुपे। राज्जी की ही गाजिपुर मंडी में बीते दो दिनों के दोरान मसूर की भाव उस्थिर रहे। यहाँ 6 और 7 जन्वरी को मसूर बिना किसी उतार चड़ाव के 6,020 रुपे पर विकी। वहीं महुबा मंडी में इस दोरान मसूर के सौदों में 30 रुपे की मजबूती के साथ कारुबार हुआ। यहाँ 7 जन्वरी को मसूर का भाव रहा 5,130 रुपे जो 6 जन्वरी को 5,100 रुपे था। इसी तरह उत्तरप्रदेश की लखीमपूर मंडी में भी मसूर के भाव में बड़त दरश्की कई। यहाँ 6 जन्वरी को मसूर का भाव रहा 5,240 रुपे। 7 जन्वरी को इसके सौदे 10 रुपे चड़कर 5,250 रुपे पर हुए। इस साल प्रमुक दलहनी फसलों की पैदावार में खासा इजाफा हो सकता है। क्रिशी मंत्राले के पहले अग्रिम अनुमान के अनुसार चालुच सीजन में दलहनी फसलों की उपच में 16,00,000 टन की बड़त अनुमानित है। साल 2021 के लिए जारी पहले अनुमान के अनुसार खरीद दलहन की पैदावार 93,00,000 टन रह सकती है। जबकि साल 2019 पे दलहनी फसलों की उपच 77,00,000 टन रही थी। और आएगे एक बाद फिर से रुप कर लेते हैं बाजार के जानकार अनुज गुपता जी का। अनुजी आगे किस ओर जा सकता है मसूर का बाजार क्या साथ बताएंगे किसानों को। हैं उनके लिए आपके क्या सलाह रहने वाली है क्या पर अमर्श देंगे मसूर के किसानों को सलाय की फिलाल अभी क्रॉप को होल करके चले चोटी अफदी में यहां पर हम देखे तो भावों में तेजी का रुक देखने को मिल सकता है कही ना कहीं अगर हम देखें तो जिस करॉप डेमेज होने की वजे से भी भावों को सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दे रहा है हमें लगता है कि किसान अगर यहां से मसूर को होल करते हैं तो उनको अच्छे दाम मिल सकते हैं तो अनुची आपके साथ आगे भी हम बाच्चीत का जो सिलसला है वो जारी रखेंग मौसम की मार अब नहीं करेगी तंग दुकसान की होगी पूरी भरपाई एग्रिकल्चर इंशॉरंस कंपनी ओव इंडिया लिमिटेड संपन्न भारत की पहचान बीमित फसल खुशाल की साथ ब्रेके बाद एक बाद फिर आप सभी का स्वागत है मंदी खबर में आईए बढ़ते हैं आगे और अब बात होगी बाजरे की लेकिन पहले जान लेते हैं कैसा रहा अरंडी का बाजा इन दिनों ज्यादा तर कृशी उपज मंडियों में अरंडी के भाव में तेजी का अरंडी के बाजार पर पेश है ये विशेश रिपोर्ट 4,055 रुपे साथ जन्वरी को इसकी भाव में 1,500 रुपे का उच्छाल आया और भाव 4,205 रुपे पजा पहुंचा इसी तरह राज्जी की ही हलवद मंडी में अरंडी के सौदों में 65 रुपे की मस्भूती के साथ का रुबार हुआ यहाँ साथ जन्वरी को अरंडी का भाव रहा 4,325 रुपे जो छे जन्वरी को 4,260 रुपे था वहीं जम्बूसर मंडी में बीते दो दिनों के दारान अरंडी के भाव स्थिर रहे यहाँ 6 और साथ जन्वरी को अरंडी बिना किसी घटत बढ़त के 3,600 रुपे पर भिकी राजिस्तान के जोदपुर मंडी में 6 जन्वरी को अरंडी का भाव रहा 3,200 रुपे साथ जन्वरी को इसके सौदों में कोई बतलाव नहीं हुआ और भाव 3,200 रुपे पर बरकरार रहा तिलहनी फसलों की बढ़ाई पर नज़र डाले तो क्रिशी मंत्राली की ओर से एक जन्वरी तक के लिए जारी ताजा आंकडों के अनुसार साल 2021 के रभी सीजन में देश भर के तिलहन किसानों ने 80,61,000 हेक्टेर के शेक्त्रफल में तिलहनी फसलों की बढ़ाई कर ली है जबकि बीते साल बढ़ाई का रगबा 75,93,000 हेक्टेर रहा था हाला कि साल अरंडी की पैदावार में कमी आ सकती है ख्रिशी मंत्राले के साल के ली जारी पहले अग्रिम अनुमान के अनुसार अरंडी की उपज 17,24,000 तन रहने का अनुमान है जबकि पिछले साल अरंडी की पैदावार 18,49,000 तन रही थी राए एक बाद फिर से रुक कर लेते हैं अनुजी का अनुजी इस साल अरंडी की पैदावार 17,00,000 तन रहे सकती है इसका भाव पर क्या असर पढ़ सकता है क्या बताएंगे किसानों को तो भावो में हमने यहां पर गिरावत आते हुए देखी हैं मंडियों के अंदर आवाक बंढने की वज़े से भाव नरम होते हुए दिखाई दिये हैं जी और जो किसान है उनके लिए आपका क्या परणवष रहने वाला है तो बिलकुल अनुजी आपके पास एक बावा फिर से वापस लोटेंगे आईए बढ़ते हैं आगे और अप एक नज़र डाल लेते हैं सोयाबीन के बाजार भाव पर गुज्राप की धोराजी मंडी में सोयवीन का भाव रहा 4,480 रुपए करनाट की हुबली मंडी में इसके सौधे 4,056 रुपए पर हुए और राजस्तान की अकलेरा मंडी में इसका भाव रहा 4,140 रुपए सबी भाव आवक और गुडवत्ता के अनुसार हैं और वाई एक बार नज़र डालेते हैं उड़त के बाव रहा 7,250 रुपए करनाट की हुबली मंडी में इसके सौधे 4,337 रुपए पर हुए और राजस्तान की विजन अगर मंडी में इसका भाव रहा 6,400 रुपए सबी भाव आवक और गुडवत्ता के ही मताबग है की बीते साल की समान अवधी में बुवाई का रखवा 13,000 हेक्टर था इसके हाजर भाव की बात करें तो एक मार्क नेट के अनुसार गुजरात की दीसा मंडी में बाजरे का भाव रहा प्ताबिक चालू सीजन में बाजरे के उपज 9,23,000 रह सकती है आई एक बार रुक कर लेते हैं बाजार के जानकार अनुज गुपता जी का जो लगातार हमारे साथ मौजूद हैं और कृशी जिंसों के बारे में हमें जानकारी दे रहे हैं अनुज जी बाजरे में आगे क् इस बाजरे कि द में ना रहे हैं अगर ची आफ़र तो यहां से वापस लौट यह तो लोटेंगे अनुजी आपके पास एक बाद फिर से वापस लोटेंगे वक्त हो चला है एक और छोटे से ब्रेक का आगे जानेंगे लहसून का हाल आप देखते रहेगे दूर दर्शन के सांग सरकार किसारों के भलाए के लिए बहुत सारी योज़नाय लेकर आई है सरकार चिंते थे हमारे ये किसारों के सारी समस्या की लिस्ट है और अब से गाउं में बिजली का टौती नहीं होगी मैं खुच जाके बिजली अधिकारी से बात करके आया हूँ परशात तो लेती जाओ अरे पुजारी जी हम आएंगे शाम को उनके साथ बिस बुलाए रे सी बुलाए रे ब्रेके बाद एक बाद फिर आप सभी का स्वागत है मंडी खबर में आईए बढ़ते हैं आगे बात कर लेते हैं लहसून की लहसून की पैदावार में खासी बड़हत का अनुमान जताया जारा है क्रिश्मन तुराले के दो जून को बागवानी फसलों के लिए जारी दूसरे आकलन के अनुसार लहसून की पैदावार साल दो हजार उन्नीस बीस में सत्तर हजार टन बढ़कर 98,000,000 हो सकती है जबकि बीते साल की समान अवधी के दौरान उपज 2,91,000,000 की रही थी वहीं गुरुवार को प्रमुक उपज वाले राज्यों की अधिकांच मंडियों में लहसून की आवक सामानी रही इसके हाजर भाव की बात की जाए तो एगमाक नेट के अनुसार गुरुवार को गुजरात की राजकोट मंडी में लहसून का भाव रहा 7,670 रुपए जमु कश्मीर की नर्वाल मंडी में इसके सौदे 10,500 रुपए पर हुए पंजाब की लोध्याना मंडी में लहसून 4,200 रुपए पर बेका जबकी राजस्तान की कोटा मंडी में लहसून के सौदे 5,500 रुपए पर हुए आईए एक बाद फिर से रुक कर लेते हैं अनुज गुपता जी का अनुजी लहसून की पैदावार में इस साल बढ़हत का अनुमान है ऐसे में भाव की क्या स्थिती रहने वाली है आगे जाकर लेसून की अगर बात करें तो लेसून के बाद पजार में हमने आवख पढ़ते हुई देखिये आवख बढ़ने की वज़े में नर्मी देखने को मिली है कई ना कही नई करॉप के आवख होने की वगज़े से भवन नरम होते वह दिखाई दे रहे हैं और किसानों को फसल बेचने के बारे में आप क्या सला देंगे? आपका बहुत बहुत शुक्री आप हमारे साथ जुड़े और कुशी जिंसों के संबद में अतनी एहम जानकारी हमारे किसानों तक पहुचाई आपका धन्यवाद आएए बढ़ते हैं आगे और एक नज़र डालेते हैं आलू के बाज आरभाव पर गुजरात की सूरत मंडी में आलू का भाव रहा 1,975 रुपए हरियाना की गोहाना मंडी में इसका भाव रहा 1,000 रुपए जम कश्मीर की नर्वाल मंडी में इसके सौदे 1100 रुपए पर हुए सभी भाव आवक और गुणवत्ता के अनुसार है अब आई ये नजर डाल लेते हैं गुण के बाजार भाव पर उत्तरप्रदेश की आगरा मंडी में गुण का भाव रहा 2775 रुपए यहां की बरहज मंडी में इसके सौदे 3400 रुपए पर हुए और हापुण मंडी में इसका भाव रहा 2600 रुपए तो आज के मंडी खबर में बस इतना ही उमीद है कि किसानों को अपनी उपच का सही भाव लेने में मंडी खबर से मदद मिल रही होगी फिलहाल लेते हैं विदा आप देखते रहे हैं दूर दर्शन के सान और मुझे दीजे चासर नमस्कार झाल विए